Catch Online ग्यान के एक और नई वीडियो के साथ में आपका स्वागत हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भार्दियो वाई सेना, इंडियन एर फोर्स जिसका पोस्ट का नाम है इंडियन एर फोर्स एरमेन ग्रूप वाई इंटेक 01-2025 और दोस्तों इसका Official Notification और Online Application जारी कर दे गई है जिसके बारे हम हम जानेंगे Allizability Criteria, Selection Process, Important Dates, Online Application Process और Document Required तो वीडियो बहुत ही Important होने वाला है वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, Share करें चैनल पर नहीं सब्सक्राइब कियें तो सब्सक्राइब करें इससे आपको इसी तरह से Important वीडियो मिलते रहेंगे तो दोस्तों सबसे पहले इनका Official Notification का PDF फाइल और Online Application का Link दोनों ही आपको वीडियो के Description मिल जाएगा यहाँ पर जब आएंगे तो आप देख सकते हैं भारती वाइस हैं न, Indian Air Force साथी में यहाँ पर आप देख पार है For Airmen in Tech 01-2025 तो दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर क्योसन देख सकते हैं यानि कि सावधानी यहाँ पर यह लिखा हुआ Selection in the Indian Air Force is a fair and transparent and on a merit only साथी में बाकी का डीटेल यहाँ पर आप एक बर अच्छी तरह से पढ़के देख सकते हैं दोस्तों इसकी online application की registration के date यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि start हो चुकी आज यानि कि 22-5-2024 से और इसके registration के last date यहाँ पर आप देख पा रहा है जो कि 11 November 2024 और यहाँ पर आपको enrollment list मिल जाएगी जो कि 28 November 2024 इस application के लिए fees भी applicable हुई है जिसके लिए 100 रुपीस आपका fees प्लस GST charge यहाँ पर applicable होगा payment mode की बात करें तो आपको online payment करनी पड़ेगी जैसे कि आप अपना credit card, debit card, UPI के mode से आप payment कर सकते हैं दोस्ते इसमें age की बात करें थी यहाँ पर medical assistant trade जिसमें से कहा गया है कि 2 January 2004 से ले करके 2 January 2008 की बीच में होना चाहिए इसके अलावा जो candidate का medical assistant trade with diploma या फिर B.S.C. in pharmacy जिसमें लिए यहाँ पर बता जा रहा है कि candidate and married होना चाहिए साथी में उनका date of birth 2 January 2001 से ले करके 2 January 2006 की बीच में होना चाहिए इसके अलावा यहाँ पर बता जा रहे कि जो candidate married है उनका date of birth यहाँ पर 2 January 2001 से ले के 2 January 2004 की बीच में होना चाहिए और साथी में इसका upper age 21 years है इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं qualification जिसमें से आपको medical assistant trade और यहाँ पर आपको detail देखने के मिल जाएगा साथी में आपको medical assistant trade with diploma या फिर B.S.C. in pharmacy तो बाखी का detail यहाँ पर अच्छी तरह से देख सकते हैं सभी detail यहाँ पर mention किया हुआ इसके अलावा यहाँ पर आपको medical standard जिसमें से आपका height, chest, weight, hearing, dental सभी detail यहाँ पर आपका mention किया हुआ है यदि आपको लगे कि आप इस application के लिए qualified है, eligible है तो application करें application करने के लिए जैसा कि मैंने बता हैं आपको link video के description मिल जाएगा और आने के बाद कुछ यहाँ पर इस तरह से आपको interface देखने को मिलेगा इसके बाद आप यहाँ पर ओपर के तरफ देख पार है airman rally और यहाँ पर आपको बहुत सारी link मिल जाते हैं लेकिन आपको जाना है candidate login यहाँ पर आपको click कर लेना है यहाँ पर चुकि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका email ID और password मांगा जा रहा है चुकि इस website में आप first time आया है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको register कर लेना है sign up करना है इसलिए आप आप देख पार है to register click here यहाँ पर आपको click कर लेना है इसके बाद यहाँ पर सबसे पहले आप यहाँ पर जो detail देख पार है उसे एक बार अच्छी तरह से पढ़ ले उसके बाद नीचे को यहाँ पर आप देख पार है जो कि country यहाँ पर आप अपना India इसलेक्शन कर लेंगे यहाँ पर आपको domicile state जो कि जो भी state से आप बिलोंग करते हैं state को यहाँ पर आपको selection कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको domicile district मिल जाता है जो भी district से आप बिलोंग करते हैं उसका selection करेंगे इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले selection करना प कि वही नेम का spelling इंटर करेंगे जो आपका क्लास जेन का सर्टिपिकेट और मार्कसीड में जो इस पेलिंग है उस बात को आपको ध्यान रखते हुए आपको अपना जेनर सेलेक्षन कर लेना है इसके बात यहाँ पर आपको अपना नेम इंटर करना है इस बात को आपको ध्यान रखना है कि वही नेम का spelling इंटर करेंगे जो आपका Class 10 Certificate या Mark Seed में जो Mention किया है उसी साबसे यहापे आपको इंटर करना है साथी में आपको एक important बात बताना चाहूँगा यहापे जो detail में आपको बताने वाला हूँ जो detail में बता रहा हूँ जस्ट एक आपको demo की साबसे बता रहा हूँ तो आप अपना detail जो भी इंटर करेंगे आप अपने according यहापे आपको इंटर करना है ठीक है उसके बाद यहापे आपको email id इंटर कर लेना है यहापे आप अपना zender को selection कर लेंगे यहापे आपको अपना mobile number इंटर करना है और यहापे देख पा रहे है zenderate OTP जाएगा कि आपका email id और आपका mobile number दोनों ही सही है तो यदि आपका सही है तो यहाँ पे आपको OK में किलिक कर लेना है देख पार है दोनों में ही OTP जा चुका है अभी आपको दोनों ही जगह से OTP यहाँ पे आपको ले लेना है जैसे आपका email में जो OTP आपको इंटर करना है और आपके mobile में जो OTP उसे भी आपको इंटर कर लेना है दोनों ही यहाँ पे OTP को कनफर्म करेंगे इसके बाद यहाँ पे आप जो capture code देख पा रहे हैं अगर आपको समझ में नहीं आए तो simply यहाँ पे रिफ्रेस करना है अगर आप capture code आपको समझ में आ रहा है तो यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है और simply यहाँ पे register के section देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको click कर लेना है कुछ इस तरह से यहाँ पे आपको message मिलागा यहाँ पे यह लिखा हुआ है कि you have successfully sign up यानि कि आपका registration complete हो चुका है simply यहाँ पे ok में आपको click कर लेना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको वही email id इंटर करना है जिससे अभी आपने sign up किये थे साथी में आपके पास आपका email id दिये थे उसमें आपको system generated password मिल चुका होगा जिसे यहाँ पे आपकोôi winter कर लेना है chapter code देक लेया है उससे यहाँ पे type करेंगे simply sign in में click कर लेंगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जु पासवर्ड आपको नया एक फिर से strong password बना लेना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक password set कर लेना है पासवूर्ड में क्लिक कर लेंगे यहाँ पो इस तरह से मैसेप मिल जाएगा पासवर्ट रिसेट सक्सē्सफुली उसके बाद OK में क्लिक कर देंगे यहाँ पे आपको सब सह पहले एक काम करना देख पारें यहाँ पे इंस्ट्रक्शन के बाद यहां पे continue to registration यहां पे आपको किलिक कर लेना है इसके बाद दोस्तों यहां पे आपको आपको आपका father का name इंटर करना है तो इस बाद को द्यान डखना है कि class 10 का certificate में जिसे सबसे spelling है उसी हसाब से यहां पे आपको इंटर कर लेना है साधी में एक बार मैं फिर बतना चाहूंगा यहां पे जो भी visible identification mark तो किसी पी तरह से आपके body में कोई cut या कोई mall है identification के लिए तो यहाँ पे आपको enter कर लेना है दोस्तों यहाँ पे जो देख पार है आधार नमबर साथी में नीचे में देख पार है optional तो यहाँ पे यदि आप बिलोंग करते हैं तो आपको अधार नमबर नहीं भी इंटर करेंगे तो आप अपना यह application कर पाएंगे अधर अस्टेट वाले यहाँ पे आपको अपना अधार नमबर इंटर करना पड़ेगा और सिंपले यहाँ पे save and continue में क्लिक कर लेंगे इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं personal details save successfully यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं domicial requirements तो यहाँ पे detail एक बर अच्छी तरह से पढ़ लें उसके बाद यहाँ पे आप OK देख पारें क्लिक कर देंगे यहाँ पे आप से इसके बाद यहाँ पे आप group या trade जो भी आप apply करना चाहेंगे यहाँ पे आपको options मिल जाएंगे तो आप अपने according जो भी application आप करना चाहेंगे इसके लिए यहाँ पे आपको टिक कर लेना है इसके बाद save selected group or trade यहाँ पे आपको इसके बाद उसका डीटेल आपको इंटर कर लेना है । तो आप जो भी क्वालीफिकेशन यहां पर इंटर कर लेना है अगर आप सेका इन पाईए मैं नीचे में भाइक , यहां पर इन पर सेलेक्शन करना है फिल करने पड़ेंगे इस तरह से यहां पर सभी डीटेलिक को केरफूली अच्छी तरह से इंटर कर लेना सिंप्ली यहां पर सेव वले सेक्षण में क्लिक गुर्ढा देंगे ने इसके बात दोस्ते यहाँ पर आपको अपना present address का detail इंटर करना है तो यहाँ पर सबसे पहला आपसे पूछा जा रहा है house number या फिर street तो जो भी है आपके पास यहाँ detail इंटर करेंगे इसके बाद village, तहसील, police station, पिन कोड और बाकी का district, state और country यहाँ पर ओल्रीड फिल हुआ दिखने को मिल जाएगा नीचे में यहाँ पर आप देख सकते हैं जो की additional detail और इसमें star mark है तो यह सभी detail आपको यहाँ पर जो देख पा रहे है centimeter में इंटर करना पड़ेगा यदि applicable नहीं है, simply यहाँ पर no में click कर देंगे साथी मैं आप से पूछा जा रहा है, are you certificate holder of national court crops NCC यदि आपके लिए yes है, applicable होगा, तो यहाँ पर yes में click करेंगे और नीचे में आप से यहाँ पर पूछा जा रहा, certificate type जिसे कि ABC तो जो भी detail यहाँ पर आपका applicable होगा उसका selection कर लेंगे, यदि आपके लिए applicable नहीं है, simply यहाँ पर no में click करेंगे और इसके बाद यहाँ वे save and continue में click कर लेंगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना documents को upload करना पड़ेगा, तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि 10 to 100 KB आपका बोला गया, जो photo का size है, वो होना चाहिए इसके अलावा यहाँ पर आपका 50 to 150 KB में आपका बाकी other document जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं Class 12 का आपका Mark Seat और Certificate होना चाहिए, उससे ज़्यादा होगा तो यहाँ पर upload नहीं लेगा इसके बाद सभी detail यहाँ पर जब आप upload कर लेते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको checkbooks में क्लिक करने से पहले detail को एक बर अच्छी तरह से पढ़ लें उसके बाद यहाँ पर confirm करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी place है प्लेस का नेम यहाँ पर आपको enter कर लेना है और simply यहाँ पर save and continue में क्लिक कर लेना है इसके बाद यहाँ पर आपको आपका application का preview दिखा जाएगा तो detail एक बर अच्छी तरह से confirm कर लें इसके बाद दोस्तों नीचे को scroll down करेंगे यहाँ पर आपको options मिल जाएगा जो की submit करने का तो detail अच्छी तरह से verify करेंगे उसके बाद यहाँ पर submit का section में click कर लेंगे इसके बाद आपको payment gateway में redirect कर दे जाएगा जहाँ पर आपको 100 rupees plus GST जो charges applicable होगा वो payment यहाँ पर करना पड़ेगा जिसके लिए आपको options मिल जाएगे debit card, credit card, net banking या UPI के मोट से आप payment इसे कर पाएगे ठीक है तो इस तरह से आप payment को complete कर लेंगे इस बात को आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो date आप देख पा रहा है 3 जुलाई से 12 जुलाई में इस बीच में आपको कभी भी आपका रेली के लिए आपके पास detail आएगा तो website में official notification आप देखते रहें यहाँ से आपको detail मिल जाएगा ठीक है तो दोस्तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें सेर करें या चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरू करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में अपना ख्याल रखें थैंक्यू